यह दि घर को शंखा आफ ३ मतलब पुजाह को शंखा शंखा, और रूप्पाू ये 20 साल में इस्तापिध संखा तो प्रोकोच ढूआ जासीयो आफ हैं ये 15 शाब्दे अंग ट्योत मलतापी है पर महाभारत को एक घटना मा वने संखильно है प्रिय भक्त भागवत अब यो सुन्दर अनि अतन्त ज्ञान वर्दक रहस्य मैं कथा मैं यारलाई सुनन जा देशु। कुन अवस्तामा संख आफई बजद सा र संख आफई बजनु को अर्थ कियो राम्रोव की राम्रोवैन। क्रिपए सब जानले क्रिपए धिहांदेर असुननो अलाई। सोपच बालमीकी नामक एक भगवान स्रीकृष्ण का महान भक्त अनों थ्यो। सोपच बालमीकी भने को, सोपच को अर्था कुकुरको माम्स खाने जातलाई सोपच बने इन्चा। तो इस बाल्मीकी भक्त का बारे मा बतायो, इस बाल्मीकी भक्त महा काव्ये रामाइड का रचना कार होनों न। यहां मा भारत का बाल्मीकी होनों चाई, क्रिपे अजुर ऐक्ते अ भुजिति दिनो ओला हुआ एक पटको कुराओ धर्मकूत्र राजा युदिस्टीर ले अतेंत ठूलो येग्ये गरीरानु वाय को थियो। एक पटको कुराओ धर्मकूत्र ले अतेंत ठूलो येग्ये गरीरानु वाय को थियो। तरपनी संखा बादेना। पुर्णा उतिपनी वायो येग्ये को तरपन वायो ब्रामन वजन वायो। आउनु वाय का संपोर्ण रिशी महर्शी ब्रामन अरलैं। दान्दक्षिन आदि संपोर्ण कार्य हरू बीधी पुर्वक में वायो। कुने पनी तेस्तो किसिम को तरूटी हरू भायो तरपनी संखा बादेना। सबय को मन मा चिंता भयो यती दुखा कस्ट गरे रहे यग्य गरियो तर संख बजन भयो ना यसको मतलब आमरो यग्य तुरूटी पूर्ण भयो बनने किसी में सबय को मन मा लागियो स्री कृष्ण भगवान संग आयर सबय जैनले आद जोडे रहे प्रोव आमी बाट ठुलो भूलवाय कि क्या हो आमी अरले ठुलो गलती गरियो आम बाट अपराद भयो की आमले गरियो को यग्य सबलवाय ना तो भगवान स्री कृष्ण ले भनननु भयो ये पांडव गण सं संख नवजन को कारण अब सबय ध्यांदेर सुन्नो अला ये दपी रेशी हरु को समवा चारे दिशावड आउन वायो र तपैं हरु को येग्य स्तल भरी भराव भयो सबय राम्रु संग भोजन आदि गर नु भयो तर रसिक बईश्ण बले भोजन प्राप्त गर नु भयो मा त्रबले idkya ले गर आ खेरी तपैं हर को येच्जे सफल भाई नेु उसे भघवावाल को सारा ने भोजन प्राप्त गर नु भयो तर रसिक बईश्ण म को नबले भोजन गर नु भयाया गर नु भुत ैये dit्ये भगवानली वन्दुवा, मत्यस्त पनी भन्दिन, बास्तप मां सबय जाना भक्त होनोंच, सबय जाना भक्त होनोंच, तर पनी, म मेरो रिदय को यवटा गूपत कुरा बताऊंचु, मत्यो भक्त, त्यो बश्णवलाई सर्वस्रेष्ट रसिक बश्णव मांद शु, जस्मा आफनो विद्या, आफनो जाती, र आफनो ज्ञान आदि, कुले consonही कुराम पनी अहंकार हो देना, रति पनी अहंकार हो देना, निरंकारी भक्तलाईने, म रशिक भक्त भनेरा पुकार दाशू, जयार नुच्यु यो संख आफे भजन होंचा, भजन गरायरता एर्मस्ता, जस्मा अलिकति पनी अहंकार चाहिना, एस्ता रशिक बश्णव लाए मयले काहा रक्कुन लोक बाट ल्यावू प्रभु वनेरे युदिष्टिर मायरा ले भगमालना बन्नुवा, तब भगमालने भगमालने भगमा आउनोंचा, कोसे इले पनी वाहा लाइचिन्नोंचा, तरव वाहाले भने तपयारो सबै लाइचिन्नोंचा, और यो सुन्ने भितिके अतेंत आसर जेचा के तोनुभायो युदिष्टिर माहराज, और तियस्पची तुरूंत अर्जुन रभीमसेनलाई आदेश दिन भग ये बाबु हो, अब तिमरु तुरूंत गयर ती महान भाग्ये साली रशिक बईशन भलाईया लियर आउनू, महाराज ले स्वतन भगवानलाई ये प्रभु, अब हजुर ले ती रशिक संत कहां बशन होंचा, सपय कुरा बताउन होस, वाहां को नाम की हो, र कुनी स्थान मा बशन होंचा, भगवान स्री कृष्ण ले बताउनू, महाराज यूरिस्थिर वहां को नाम हो, शोपाच बाल मी की, अनि वहां ये तै नगर मा बशन होंचा, फलान भालानू ढवामा, अंतरियानी परमात मा स्री कृष्ण ले संपोर्ण कुरो बताई दिनू, भगवान रशिक भष्णपको इस्तान ठेगान अप्राप्त गर ने बेतिक के अर्जुन रभीमसेन तुरूंत रत्मा सवार भायरा हिंडन वनेर लागनू भायको तियो, तेतिके इमा भगवान स्री ले अर्जुन रभीमसेन ले सतर कगर दे रिधा एको कुरा सुनाओनू बाय, ये पनी इभग्तमा अहंकार छादे चाईना, विकार शुन्ने होनूंच, तेसकार ले गरदाखेरी इरशिक भष्णपको शामू जादा, अलिकति पनी वहां को चरणमा अपराद नहोस, तपैं अरले अलिकति पनी वहां को चरित्रमा संदेहर्न गर्नू हला, नत्र वन्देख अनर्थ होना सक्स, तपैं अरुकेई भग्ति पनी राश होना सक्दा स, योकुरामा ध्यान दिन होला, वहां को चरित्र अलिकति बुजन गार होला, तेसकार ले शाबधान रहनोस, तभगवान ले जब येस प्रकार भन्नू भष्ण भष्ण भगवान को आदेश प्राप् अरुकेई कि भगवान को किर्तन मतनमय भैर बसीर नुभाय को थियो, पुजा ग्रीह हैर नुभायो सोपच बाल्मी कीको, अतिन्त सुंदर तरिकाले ठाकूर जिलाई, भगवान स्री कृष्ण लाई, विराज मान गर आयरा पुजा अर्चना किर्तन आनंदले जुमेर बसी प्रिये भग्त भागवत, तेस पची अर्जुन्रभीमसेनले टाणे बाट सोपच बाल्मी किलाई दंडवत प्रणाम गर नुभायो, और तेस पची हात जोडेर भन नुभायो, ये महा भागवत, ये महा भागवत हामीलाई पनी क्रिपा गर नोस, आमीमा पनी यस्ते भग है अब हजूर अर्को शेवा गरने अब सर प्रदान गरनोस, हामी हजूर अर्जुन्रभीमसेनले भनन वय, जब आफना राजा आफनो घर मा अचानक हावरे न गरिकन्या, आउनु भग्त देखे पची पची। सोपच बाल में की बिनम्र सोबाप का उनों थियो सीधा साधा उनों थियो एक छिनता हडवडा होनु भयो लोन किये गरनी कसो गरनी महराजर को शेवाक सतकार कसरी गरनी भने रचे रातो नीलो होनु भयो एकदमी केई बोलने ही सकनु भयो तर एक टेचिन पसी धैरे धारने अहा, आज मेरो घर मा साक्षित भगवान का पारसदरु पालनु भयो मेरो घर आज वाईپूंता भयो गोलक भयो भन ठालनु भयो आपन धालनु भयो ये महराज मत हजुर इत gefallen हूं मेले परदस मेरो उच्छिस्ट सेवन गरनी यो कुरेही न गरनो हला हजर अरको बरो उच्छिस्ट मला प्रदान गरेर यो दासमा थिक्रिपा गरनो हला जब एस प्रकार सोप च बालमी केले बननो वायो दुई भाई अतेंत प्रसन अनो वायो उच्छ कोटिको भागवत उनो दो रहे चा वनेर तीन चोटी परिक्रमा गरनो वैर भन्न वायो ये प्रभु ये महा भागवत अब कुनेई पनी हालत मा हामरो ग्रिह मपालनो हला हजुर को प्रसाद उच्छिस्ट प्रदान गरिर हामी हर को पनी पाप रासिला नश्ट गरि दिनु हला तो और जुन्र भीमसिन ले ये स्प्रकार शवी नए अनुरोद गरिर त्याहा बाट आफनो महल तरफ प्रस्तान गरनो भयो और जुन्र भीमसिन दोडी दोडी आयर महराज युदिस्टिर ले बाल मी की भक्त को बारे मा सुनोनु भयो महान रशिक भक्त को बारे मा सुनेर युदिस्टिर महराज पनी खुशीले गद गद होनु भयो भक्त को चरण मा प्रेम प्रकट भयो अनि भगवान स्री कृष्ण ले द्रोपदि लाइपनी आदेस दिन भयों, ए द्रोपदी तिमीत एक दमें मिठो मिठो पकाव न सक्षो भनेर प्रसिद्ध दशाओ, अब भोली रसिक बैष्णव आउदे वनोंच अब वहां को खुशिका लागी, तिमले आपनो पाकला को प द्रोपदि लियो आदेस प्राप्त गरिन, अनि भोली पल्ट की वहो? भोली पल्ट महाराज युदिस्टिर को आगन मा टुपलु कर्रसिक बश्णव आउँनु भयो, स्री कृष्ण भगवानले सुचित गरनु भयो, ए युदिस्टिर तिमले आपनो भाई समान माननु, एक दमे स्वागत सतकार गरेरा भित्र लियाऊनु, युदिस्टिर महाराज आपनो आगन मा आउनु भयकार रसिक बश्णव लालीन भनेर जानु भयो, डोगनु भयो, प्रणाम गरनु भयो, खोशीले गद गद होनु भयो, भित्र जाउँ भित्र जाउँ भनेर भननु तरह एक दमे स्वापन भिनम्र रसिक बश्ण भनों थेु, वईन महाराज म भित्र जानाद। वईन महाराज म यही आगन में भसु, यही आगन में तबने महारो भुशी भगवत प्रसाद सेव कीयोशी महाराज युदिष्टिर ले भननु भाई वहिन वहिन अजर भित्र प्रस्थान गरी बख्षियोष आमिलाई स्यवा गरने अवसर प्रदान गरी बख्षियोष महाराज युदिस्टिर ले बार बार अनुने बिने गरन भयो भित्र जाओं भित्र जाओं तरपनी महा भित्र जाना अतेंत संकोच मानी रन भयो अन्तिम्मा महाराज युदिस्टिर ले आफनो हातें महा बोके रा ती बाल मी की भगतला भित्र लियर जान भयो आसन तयार गरिये को थियो आसन मा राखियो और द्रोपदिले सुन को थाल सजाओनों भाय को थियो औरी परी सुन का कचव राहरू सजाओनों भाय को थियो अनि त्यस्पची आफले एकदमे मियनत गरिरा बनाईये का बिविन ब्यांजन प्रशाद यरू तयां लेयो र सबय कचव राहरू मा एवटा एवटा परिकार राखियो तो एरदा लाथ्यो की त्यो एक जार आठ भोग लगाईये को थियो जस्तो यरू साई तो पांच अनि द्रोपदिले पसका नुभयो आफले बनाएका परिकार हरू एक एक गरी तरह भईदियो की बने रसिक बैश्णबले द्रोपदिले थाली मा राखि दिनुभय का जती पनी बेंजन अरू छंती संपूर्ण बेंजन अरू लै मुछेर एक इठाउमा खिचडी जस्तो ब इठाउ आर्ठाण थालनुभयो जब रसिक बैश्णबले एक गांस आफनो मुख मा हलनुभयो तयती केमा संखभजनुभयो सब इले संखभजे को आवाज सुनुभयो तरपनि संख राम्रोषंग बजनुभ yana बजने नवजने बजने नवजने होनुभयो तो प्रिय भग प्रवान श्री कृष्णा लेकर संखा लाई सोद नुबाई रसिक बश्णबले भोजन गरदा पनी ये संखा तीमी किन रामरु संखा बजे नुब संखा भगवान संखा भय बित भयरा हाद जोडे रहे प्रवु ये समा मेरो केई दोस साई नुब मत आबाज निकाल ना खोजी रहे को थे तर आबाज ने आई रहे को थे नुब कारण हजुरम रहे दोवपदी महारा निलाई सोधी भक्षि som तब भगवान स्रीकृष्ण अवद दोवपदी को बॉत cienलोव संखा ले बताओ नो भय को तयो है किण कुन तेस्तो अपरात गरे तेस्तो गलती भयर तीमी बाट शंखा रामरु संखा अब्जन प्रभु हेर्णुन मैले एती दुखा कष्टा गरिर एक दमें भीत्र नरमाईलो लागयो भगवानले सोद्धुवाई एत्रा ब्येंजन प्रशाद इहरु बनाई एती पशी ना चुवाई मैले अगेनुमा बशेर धप धपती भयो मला कती पोल्यो मैले आज समक मेरो सर्वत क्रिष्टा पाक कला लगायर इस्वादिष्ट ब्येंजन अरु तैयार गरे ताकी इमाहान भक्तले इब्येंजन अरु मैं खिचडी ने बनाए रखाऊ ते मैले त्य दुखकश्ट गरे रबनाए का ब्येंजन अरु एके ठाउमा मुछे रखानु भयो तेस कारनले गर्दा खेरी मलाई नरमाईलो लाग्यो पांखेले खाय जसरी खानु भयो ब्येंजन को सतकार गरोनु भयो और भगवान स्री अप्राद भयो मन बाट भयो पर अप्राद भयो अब तुरुन्त गयर रशिक भष्णप को चरण मा परी आला माफ मागी आला तेस पची द्रोवपदी ले भगमान को आदेश बमोजिम रशिक भष्णप को चरण मा गयर ढोगी दिन भयो प्रणाम गर्न माफ मागन भयो ए प्रबो माफगरी बक्षियोश अजर महान भक्त हुनोंच मैले चिन्न साकीन तप्रिये भक्त भागबत सबय पांड भरु तेहीं बसी रन वैकु थियो द्रोपदी पनी अनी भगवान स्रीकृष्ण जो अंतर्यामी परमात्मा हुनोंच अब पांच पांड वरले योटा अते रशिक वैश्णव कोमार्फत भाटा भगवान स्रीकृष्ण ले रशिक वैश्णवला सोधन भायो ये वैश्णव जिऊ एत्रा प्रकार का ब्येंजन अरुशन एउटा एउटा ब्येंजन गरी खानू परने ठाउं मार अजूर ले सबय ब्येंजन मिसा एर एकई चोटी एउटे डललो पारे रखानू भायो इसको रहर्शे के वो क्रेपया बताई दिन वस तेस्पची रशिक वैश्णवले बताऊनू भायो ये प्रभु ये गोविंद इजती पनी ब्येंजन अरुशन इस संपूर्ण ब्येंजन हजूर ले भोग लागी सके कुशन ते बर इस सब्येंजन हजूर का महा प्रशाध हूं अतह पदार्थ बुद्धिले अलग-अलग स्वाध्म कशर ही लियूं पदार्थ त एक पछी अर्को गर्देखाद कुणे रुची कर लागला, कुने अरुचिकर लागला, अर्थाक कुने मीठो लागला, कुने नमीठो लागला, और या तो भोजन बुद्धी भायो, प्रसाद बुद्धी भायो ना, तेस कारण ले हे प्रभु भोजन बुद्धी ना होस, प्रसाद बुद्धी ने होस, मैं ले प्रसाद शेवन गरी र आने रने मैले यो संपूर्ण ब्यांजन प्रशादिलाई मिसा रखाये को हूँ ताकि मेरो जीवरो ले प्रशाद खाऊस भोजन न खाऊस जब येस प्रकार शोपच बालमी की भगत को मुहारविंदवाट पांच पांडवले सुन्नुवयो द्रोपदीले सुन्नुवयो प्रशाद बुद्धिले भगवत प्रशाद शेवन गरन उदरेचा जसले स्वाद लिन होई न भगवत प्रशाद को शेवा गरन को लागी प्रशाद लिनुदरेचा तो पांच पांडवले प्रणाम गरन भयो आसिस मागन भयो रसिक बैश्नवले पनी प्रणाम गरन भयो शेवा स्विकार गरी रद तेस पाची आपनो घरफार कीनु भायो तो प्रिये भाक्त भागवत यो कथा बाटा हमी अरले ठूलो ग्यानली न सब्धा सों कि हामी अरले भागवान का सुद्ध भाग्त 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 जीवन में भगवान का सुद्ध निरंकारी रशिक भग्त हरलाई प्रसन पार्यों वन्देखी तेस पछी शंख आपई ब्वाजनी रहे छा भनेर बुजाओं। आरको दुय नमर को हमियार जेजाती कला चाहिते पाकेल आई ऐशे उत्यू कुनेु युझ ते चाहित channels घरय खुदतों कारल मानसी रूप मापराद गरन होन्हां जा शरिद्रोपद मानसी अपराद गरन उस्टेज को पाकर वला भोजन लाय रामरसंग not do अदे उसके बढ़ाद अधो पहर रहां अनि सब बंदा अंतिम भने को कियो बंदा खेरी जब पनी हमी राधा मादब जी को महा प्रशाद प्राप्त गर्द शों तब श्वाद बुद्धी बेंजन बुद्धी ले हमी अरले खानी होईने ओहो मैले यस तो यस तो वेराइटी वेराइटी आइटम खा देचु ओहो प अर्षाद शोरुप को मैले श्यवागरद शो बने रा प्रशाद सेवन गरनी अर्था प्रशाद बुद्धी ले भोजन बुद्धी ले वहिना प्रशाद बुद्धी ले आइटम बुद्धी ले वहिना प्रशाद बुद्धी ले मैले प्रशाद को श्यवागरी राएको उतक्रिष्टा आध्यात्मिक जानकारी हर का लागी नेपाल की पईलो शुद्ध आध्यात्मिक चानल टीवी लोजिकल क्रिष्णलाई सब्सक्राइब गर नबलनो अला रहरेक अपडेट्स का लागी यो बेल आइकन पनी दबै दीनो हला